दक्तर जी बुखार के समाई मैदुन में भाग लेने से कैसे नुकसान होते हैं? साथान को पर बुखार की वजय से एक प्रकार की कमजोरी होती है। उतना नहीं बुखार की वजय से सेक्स में भाग लेकर दिल भी नहीं रगता। तो कैसे हो एक पर कमजोरी होती है, कि इच्छा नहीं रहती, कैसे कुछ नहीं। लेकिन एक बात समझा, पत्ति को तो बुखा होते हैं लेकिन पत्नी को तो बुखार है अपनी इच्चा के अनसार पती सेक्षन भागने छोगा या पत्नी को इता है इस प्रकार का संकोच होते हैं अब पत्नी को बुकार होने पर भी उसको सेक्स में भाग लेने की इच्छा हो तो पती से सेक्स में भाग ले सकता है वैसे ही पती को बुकार है पत्ने को नहीं लेकिन पती को ये सेक्स में भाग लेने की शिक्ती है बोर लेहर सेक्स में भाग लेना चाहते है जब भाग ले सकता है कुछ भी नहीं होगा बुखार के समय सेक्स में भाग लेने से किसी को भी वो पती हो या पती हो कोई भी हो किसी को भी दोनों को भी कि एक एक कोई भी नुक्सा नहीं होगा किसी प्रकार का नुक्सा नहीं होता इसलिए चाहे तो जो सेक्ष में भाग लेना चाहे तो सेक्ष में एंजय कर सकते हैं लेकिन एक बात समझे रहा है संभोग, संभोग में दोनां का आनन्द होना है संभोग दोनां का एक आदमी इसमें पती या पतनी इसको बुखार में है उसको किसी प्रकाइद की इच्छा नहीं है तो दूसरा वाला उस फेब भाग लेने की इच्छा प्रकाइट करना ठीक नहीं है लेकर दोनों को हो तो सेक्षिब भाग लेकर से उससे कोई जिव नक्सान नहीं और कुछ वीडियों के लिए कृपया हमारे चानल को सब्सक्रेब कीजिए और नीचे हुए घंटे के निशन पर दबाईए